दरास्टी खबरों की बात करें, गाजा में इसराइल ने लगातार हमले जारी रखे हुए है, अधर हमास के ठिकानों पर लगातार कारवाई की जारी है, गाजा में अब तक 7900 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है, हवाई हमले के साथ ही ग्राउंड ओपरेशन भी लगातार यहाँ पर किया जा रहा है, चुकि लगातार यह बाते कहीं जा रही थी, कि हवाई हमले तो इसराइल कर लेगा, लेकिन ग्राउंड ओपरेशन इसराइल की तरफ से कैसे किये जाएने, तो इसराइल ने इस बात का भी भूतोर जवाब देते हुए, ग्राउंड ओपरेशन पर भी तगड़े तरीके से हमले करने शुरू किये हैं, और हमास के ठिकानों पर, हमास यानि हमास की जितने आतंकी हैं, उनके ठिकानों पर एक एक करके कारवाई लगातार भी जा रही है, अब तक फलिस्तीन समर्थक हमास में 9,700, करीब करीब 10,000 लोगों की जान जा चुक है, तो इसराइल हमास युद्ध का 31 दिन है, यानि करीब एक महिने से भी उपर का दिन हो चुका है, और यहाँ पर लगातार गारवाई जा रही है, हमले इसराइल के तरफ से भी लगातार किये जा रहे हैं, हवाई हमलों के साथ साथ जरावन ऑपरिशन भी किया जा रहा है झाल